असलाम लेकुम अमीर आप सब लोग ख्यारियत से होंगे तो पिछली बार जब इन आपको crystal material बना सिखाया था तो उसके लिए सब लोग पूछ रहे हैं कि हम लोग से particles में क्यों use करेंगे क्योंकि crystal material का जो हमने material बना था वो एक loophole से create हुआ था क्योंकि EV के नरे emissions प्रॉफर नहीं हो सकती तो इसलिए हमने बीच में light डाल ले थी इसका issue यह है कि जब आप particle system में इससे use करेंगे तो चाहिए अपने इसे parent भी किया हो तो तब भी particles सिर्फ crystal को या अगर रिंडर करेगा या light को करेगा दोनों को नहीं करेगा तो उसका structure के material भी loophole से create हुआ है तो हम दोग से particles के बिजाए एक होड़ सी किसे हम लोग से करेंगे ता कि multiple of crystals यूज कर सके और वो भी loophole वाल रिका है यह टेक्निकली loophole है तो उससे पहले है अपसे पहले मिस्टेरियल को देख लें और देखें इसके अंदर एक light है यह रही है तो वह point light show हो रही है तो अम दो कप करते हैं एक निया collection दाएंगे ठीक है नियू collection इस collection के नाम रख लेते हैं c-r-y-s-c-a-l आप नहीं कुछ भी रख लकते हैं और जो cube है उससे और जो point light है उससे तोनों को इस तवाले नए वाले कि जो crystal का अपने collection बनाया है उसमें जाल देते हैं तो हम लो collection instances यूज करेंगे वो बैसिकली पार्टिकल सजाए बैतर सिस्टेम एक समसे रिजन उसकी यह है कि collection instance में बैसिकली जो चीज है यह crystal है यह rendered होगा सही लेकिन इसके जो faces एक्ट्रा faces है वो count होंगे मुझा डबल निकांट होंगे तो उससारा से render time भी थाप और reduce हो जाएगा पूर शुक्ट्राइब करहें और पूर आपको इसे scale भी कार सकते हैं रोटेट भी कर सकते हैं जिस आफ चाहे तिक कि वह गुए 과 मतलब फेक करने का मतलब यह हुआ कि वह असल में वहाँ पे है नहीं लेकिन रेंडर हो रहा है यह नहीं किना हुपसुरत है और कुछ लोगों को चाहिए प्रॉब्लम आ रही थी कि वह इतना हुपसुरत उनका मिट्रियल नहीं लगा तो अब जाए डिटेल आट करें मैंने सि सब्सक्राइब करने तो और जाए शाए अच्छा लगेगा तो अमीदा सबको सीखने को मिला होगा चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें में और वीडियो बनाता रहूंगा फिर मिलते हैं अल्ला हाफिस